वेलकम टू ओवर यूटूब चैनल आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको ADS 11 को डाउनलोड कैसे करना है और इंस्टॉल कैसे करना है इसके बारे में बताऊंगा ADS 11 को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर से ADS ID1.grassvalley.com इस वेबसाइट पर जाना है यहां जाने के बाद आपको EID Registration पर क्लिक करना है इसके बाद यहां पर आपको अपनी email address फील करनी है और इसके बाद यहां से सलेक्ट करना है I have read the privacy policy और यहां से आपको send पर क्लिक करना है जैसे आप यहां से send पर क्लिक करोगे आपने जो भी email ID registered की थी उस पर एक mail आईगी वहां से उसे confirm करना है आपकी email पर कुछ इस तरह से email आईगी यहां से आपको इस link पर click करना है और यहां से आपको registration change करना है इस link से registration complete करने के बाद आपकी mail पर एक और mail आईगी इसके बाद यहां से आपको click करके login करना है और जो भी mail ID आपने register करते time डाली थी वो यहां पर mail ID आपको डाल लेनी है और उस mail ID का password enter कर लेना और यहां से login पर click करना है इसके बाद आपको यहां select करना है IDS पर और यहां से select करना है product IDS 11 और यहां से send बटन पर click करना है जैसे आप send बटन पर click करोगे आपकी email पर IDS 11 को डाउनलोड करने के लिए एक mail आ जाएगी इस mail के अंदर ही आपके IDS 11 trial version के serial number भी होंगे इसके बाद आपको यहां से download के नीचे जो link है download करने की उस पर click करना है और यहां से नीचे scroll करना है और यहां पर आपको IDS 11 download website यह एक link मिलेगी इस पर click करना है इसके बाद आपको यहां पर IDS 11 pro और वरग्रूप के लिए download file मिल जाएगी यहां से इस download button पर click करना है जैसे आप download button पर click करोगे आपके सामने IDS 11 download का setup आजाएगा जिसको आपको download start कर लेना है मैंने यह है already download कर रखा है इसलिए मैं इसे भी cancel कर देता हूँ download करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से IDS 11 का setup आएगा इस पर आपको double click करके open कर लेना है और यहां से select करना है i every to license, trum and condition और install पर click कर देना आपको next select करना है पर next select करना है और last में वापस next select करने के बाद install पर click करना है करते हैं आपकेंटом सक्षेश्फूल इंश्टॉल होने के बाद यहां से आपको फ्लोज पर क्लिक कर देना है इसके बाद आपको यहां से एडेस 11 को रन करना है जैसे आप एडेस 11 को रन करोगे आपके सामने सीरियल की एंटर करने का इंटरफेस सोगा यह सीरियल की आपके मेल पर EID Registration के दोरान आये थे वो सीरियल नंबर यहां पर आपको एंटर करना है इसके बाद यहां से आपको Registr पर क्लिक करना है जैसे आप Registr पर क्लिक करोगे आपके सामने Successful Registrate का मेशेज आ जाएगा इसके बाद आपको जो EID Registration के टाइम आपने मेल आईडी पर पासवर्ट डाली थी वो एंटर करना है इसके बाद यहां से आपको सलेक्ट करना है New Project अब आप इसके अंदर देख सकते हैं कि सोचल मीडिया के प्रिसेट नए वीडियो प्रिसेट आटोमेटिक एड़ कर दिये गये हैं ग्लैश्टी के लिए हो गया 4K के लिए हो गया सबसे पहले आपको यहां पर प्रोजेक्ट का नाम डाल देना है और यहां से प्रिसेट सेलेक्ट कर लेना है मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ ग्लैश्टी 25 से और यहां से OK पर क्लिक कर देता हूँ ओपन होने के बाद ADS 11 का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको सो होगा यहां पर मैं एक फुकेश डाल लेता हूँ पहले इसके बाद मैं इसे टाइम लाइन पर ट्रेग एंड ड्रोग कर लेता हूँ और ADS 11 के अंदर पोर்टो क्लिएर क्रेक्सिंग का जो न्यूऊएं फीचेर आया था वो आपको इफेक्ट के अंदर मिलेगा उटेक्णate में के बाद आपको क्याम है वीडियो फिल्टर और यहां पर पिक्चेर एंड हइंसर के नाम Sutês वह एफेक्ट मिलेगा इसे अग Εंड ड्रोग करके आ इसके बाद यदि आपको इसके अंदर adjustment clip लेनी है तो यहां से आपको mouse का right button क्लिक करना है और यहां से select करना है new clip और यहां से आपको select करना है adjustment की adjustment clip को में drag करके दोनों clip पर डाल देता हूँ अब यहां से effect के अंदर जाता हूं और color correction के अंदर जाकर यहां से effect select कर लेता हूं में primary color correction और लाकर इसे adjustment clip पर drag and drop कर देता हूं और यहां से कुछ correction कर लेता हूं अब आप देख सकते हैं कि एक single clip के अंदर adjustment clip के दुआरा दोनों details के अंदर सेम तरह की color grading हो गई है adjustment clip video editing के लिए बहुती beneficial है कर दो कर दो